Of complete physical, mental and social wellbeing and not merely an absence of disease or infirmity, हमने सबने पढ़ा है। इसकी डेफिनेशन किसने दी थी? डब्ल्यू एच ओ ने, ये भी हमें पता है। ये डेफिनेशन कब लागू हुई थी? ये डेफिनेशन कब लागू हुई थी?
1948।
हाँ, 1948 में लागू हुई थी, ठीक है। ये तो हो गई ये हेल्थ की डेफिनेशन, लेकिन बाद में इसमें एक लाइन और ऐड की गई थी, अगर वो याद हो, जो लाइन ऐड की गई थी उसमें इसके बाद इन्फर्मिटी के बाद ही ये and the ability to lead a socially and economically productive life, socially and economically productive life, ये बाद में एक लाइन ऐड की गई, इसलिए क्योंकि ये जो तीनों कंडीशन थी, फिजिकल, मेंटल और सोशल वेलबींग, ये प्रेजेंट सिनेरियो में ये पॉसिबल ही नहीं है कि किसी में तीनों के तीनों वो एकदम बेहतरीन कंडीशन में रहे, कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत इन्फर्मिटी ज़रूर पाई जा रही है। तो ऐसे कंडीशन, अब मान लीजिए किसी को मेंटली अगर थोड़ा बहुत भी प्रॉब्लम है तो वो डिजीज कंडीशन में आएगा ही नहीं, पता भी नहीं चलेगा। तो ये कहा गया कि ये तो चलिए ये आइडियलिस्टिक है, ये क्या है, ये आइडियल कंडीशन है। तो एक ऑपरेशनल जब डेफिनेशन लाई गई तो उसमें ये लाइन ऐड की गई and the ability to lead a socially and economically productive life, यानी ऐसी कंडीशन हो कि वो सोशली और इकोनॉमिकली एक अच्छी लाइफ गुजार सके। ये डब्ल्यू एच ओ की डेफिनेशन थी हेल्थ से रिलेटेड। अब हेल्थ के बारे में ये कहा गया कि चलिए फिजिकल और मेंटल तो समझ में आ रहा है, सोशल वेलबींग क्या होगा, सोशल वेलबींग क्या होगा, इसी को बाद में लाया गया concept of wellbeing. Concept of wellbeing में यही चीज़, इसकी कोई डेफिनेशन ही नहीं आज तक लाई गई। क्यों? क्योंकि डेफिनेशन बन ही नहीं पा रही है। तो इसमें बहुत सारे फैक्टर्स को लेके आया गया, सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दो कंपोनेंट लाए गए, ऑब्जेक्टिव एंड सब्जेक्टिव। अब ऑब्जेक्टिव का मतलब क्या है? जो कोई दूसरा ऑब्जर्व कर रहा है आपको देख के, हमें या किसी भी पर्सन को देख के अगर कोई तीसरा ऑब्जर्व कर रहा है तो वो हो जाएगा ऑब्जेक्टिव। तो ऑब्जेक्टिव में लेके आया गया क्या? स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, ये कंसेप्ट ऑफ वेल बीइंग में ही है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, इसको लाया गया ऑब्जेक्टिव कंपोनेंट में। और जो सब्जेक्टिव कंपोनेंट थे, सब्जेक्टिव कंपोनेंट, इसमें क्वालिटी ऑफ लाइफ बताई गई। इसमें दो चीज़ें दी गई, एक तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स और physical quality of life index P Q L I. ये जो है ये दोनों क्वालिटी ऑफ लाइफ में आए सब्जेक्टिव कंपोनेंट में, और ऑब्जेक्टिव कंपोनेंट में स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग आया।
अब आइए concept of wellbeing, इसमें तीन चार लाइनें थी। स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो ऑब्जेक्टिव कंपोनेंट था, ये कहा गया कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में क्या-क्या देखा जाएगा। तो एक तो इनकम और ऑक्यूपेशन, जो हाउसिंग, सैनिटेशन या न्यूट्रिशन का क्या स्टैंडर्ड है, किस लेवल पे उसको प्रोवाइड हो रही है एक पर्सन को। और दूसरे जो हेल्थ है, एजुकेशन या रिक्रिएशनल या दूसरी सर्विसेज जो सोसाइटी में उसको सर्वाइव करने के लिए चाहिए, वो किस लेवल पे उसे अवेलेबल है या किस लेवल पे उसे मिल रही है। तो इन चीज़ों को इसमें इनकारपोरेट किया गया स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में। अब ये सारी चीज़ें आप देखिए, चाहे हाउसिंग हो, सैनिटेशन हो, न्यूट्रिशन हो, ऑक्यूपेशन हो, इवन इनकम हो, इनकम तो है ही, हेल्थ, एजुकेशन और जो हॉस्पिटल सर्विसेज हैं, इन सब के लिए क्या चाहिए? एक लाइन में अगर बताइए, इन सबको अगर किसी को इस तरीके से गुजारने को उसका सब कुछ अच्छा हो, तो एक बेहतर लाइफ जीने के लिए सबसे जो इसेंशियल चीज़ है वो क्या होगी?
पैसा।
पैसा, पैसा, हाँ बहुत सही, पैसा। ठीक, तो जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हो जाती है पैसा। तो इसलिए कहा जाता है कि जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है ये किस पे डिपेंड करता है? Per capita GNP, per capita GNP पे ये डिपेंड करता है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। यानी नटशेल में क्या कहें कि पैसा है तो सब कुछ है। तो standard of living depends upon per capita GNP, उसमें ये सारे कंपोनेंट्स थे ऑब्जेक्टिव के। अब आइए सब्जेक्टिव में, physical quality of life index, इसमें क्या-क्या पाया जाता है? पुराने लोगों को तो याद होना चाहिए।
Sir IMR in life expectancy at one year और लिटरेसी रेट।
हाँ, लिटरेसी रेट, गुड। हम्म, ये तीन चीजें हैं, आईएमआर है यानी infant mortality rate, life expectancy at age one and literacy rate. ये जो है ये physical quality of life index को बताता है। ठीक है, ये तीन कंपोनेंट है, इसमें हमें कुछ नहीं जानना है, बस ये तीनों हमें याद रहने चाहिए हमेशा के लिए, क्योंकि जब भी क्वेश्चन इसमें बनेगा, देखिए चार चौथा कुछ और जोड़ दिया जाएगा। हाँ, यहाँ पे मान लीजिए एक चीज और मैंने जोड़ दी, लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ, ये एक क्वेश्चन पूरा तैयार हो गया आपका, फ्रेमिंग क्वेश्चन की हो गई, चार चीजें थी। अब ये पूछा जाएगा कि इसमें कौन सा ऐसा है जो इंक्लूड नहीं कर रहा है।
ठीक, ये आपसे ये क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है ना कि इसमें कौन सा ऐसा है जो physical quality of life index में इंक्लूडेड नहीं है। All are included in PQLI except. तो जाहिर सी बात है यही इसको हमें निकालना है यहाँ से। तो ये तीनों हमें याद रहने चाहिए क्योंकि थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाते हैं अक्सर। तो जहाँ पे आईएमआर होगा वहीं पे life expectancy at age one भी होगी, और लिटरेसी रेट भी यहाँ से लेके आना है। लिटरेसी रेट ये पीक्यूएलआई यानी physical quality of life index है। क्या है? Physical quality of life index. अब इसकी जो स्केलिंग की जाती है, एक आर्बिट्रेरी स्केल है, वो जीरो टू हंड्रेड पे इसकी स्केलिंग होती है। ये हर कंट्री वाइज होता है कि इस कंट्री का पीक्यूएलआई इतना है। तो जीरो टू हंड्रेड स्केलिंग है। इंडिया का पीक्यूएलआई कितना है?
Sixty five.
Sixty, हाँ सिक्सटी फाइव है।
Sixty five.
इंडिया का पीक्यूएलआई जो है वो सिक्सटी फाइव है। सेकंड चीज आती है human development index. आप वहां से देखिए, हटाइए, अभी हमने जो चौथा ऑप्शन लिखा था life expectancy at birth, mean year of schooling and per capita GNP, ये जो तीन चीजें होती हैं जिसको हम इनकम कहते हैं, ठीक। Life expectancy at birth, knowledge, knowledge को आप कह लीजिए मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग, कभी कभी सिर्फ मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग भी लिख के देता है, mean year of schooling. And यहाँ इनकम से आप per capita GNP, per capita GNP, ये दोनों सेम है। अगर इनकम ना लिख के ये भी लिखा हुआ मिल सकता है तो भी वो एचडीआई में ही आएगा, human development index में भी आएगा इसी में। तो तीन चीजें यहाँ पे भी मिल गई, life expectancy at birth, knowledge, income. यहाँ चौथा आपको लिटरेसी रेट भी लिख के आ सकता है। लिटरेसी रेट अलग है, मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग अलग है। मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग जो है ये पर पर्सन की बात हो रही है कि उस कितने साल की वो स्कूलिंग गया, उसकी स्कूलिंग कितने साल हुई, कोई फिफ्थ क्लास तक गया, कोई एट्थ क्लास तक गया, तो ये हुआ। और जब लिटरेसी रेट निकालते हैं ना तो हम ये निकालते हैं कि कितने परसेंट लोग जो हैं वो लिटरेट हैं, वो पढ़े लिखे हैं, ठीक। मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग जो वो इंडिविजुअल लेवल पे की जा रही है, और पर कैपिटा जीएनपी भी वो इंडिविजुअल लेवल पे है। तो इस तरीके से ये जो है पूरा एचडीआई बन गया। एचडीआई का जो स्केल है वो जीरो टू वन है, जीरो टू वन है। और इंडिया का एचडीआई कितना है?
Zero point six two.
Zero point six two,
Zero point five four.
Ji.
Zero point five five five.
Zero point, अभी तक फाइव फाइव फोर था, हो सकता है रिसेंट में सिक्स टू हो गया होगा, इसको देखना पड़ेगा। लेकिन अभी तक जो है वो पॉइंट फाइव फाइव फोर था इंडिया का, वो चेंज होता रहता है, कोई वो नहीं। अगर मान लीजिए चेंज हुआ होगा तो उसको मैं नोटिफाई कर दूंगा, देख लूंगा। अभी तक जो है वो पॉइंट फाइव फाइव फोर है इसका human development index इंडिया का। ये दो चीज़ें थी बस, इसमें हमको यही इसके जो पॉइंट्स हैं वो हमें याद रखने हैं। ये सब रेयरली कभी पूछा जाएगा, ये चीज़ें पूछी जाती है।
अब यहाँ से आइए तीन चीजें, डिजीज, इलनेस और सिकनेस किसे कहते हैं। देखिए इन जनरल अगर हम बात करें लेमैन लैंग्वेज में, ये तीनों के तीनों क्या है, कॉमन है, एक दूसरे के सिनोनिम्स है, लेकिन बहुत माइन्यूट सा डिफरेंस होता है इन तीनों में। आप एक दूसरे के सिनोनिम्स के तौर पे इन तीनों को यूज कर सकते हैं, लेकिन तीनों में थोड़ा सा फर्क है। डिजीज कहते हैं क्या, यानी जो विदाउट ईज। सबसे पहली चीज तो क्या है, इसको एक लाइन में अगर आप कहेंगे तो विदाउट ईज, विदाउट ईज का मतलब क्या है, साइकोलॉजिकल या फिजियोलॉजिकल डिसफंक्शन। अब यहाँ पे जिसको डिजीज हो सकता है उसे पता ना हो कि उसे कोई बीमारी हो, पता नहीं चल सकता, जरूरी नहीं है। क्यों, साइकोलॉजिकल अगर डिसफंक्शन है, मान लीजिए वो अपने आप को आइसोलेट कर रहा है या किसी और वजह से वो लोगों में उठ, उठना बैठना उसने कम कर दिया या उसका बिहेवियर चेंज हो गया, तो ज़रूरी नहीं कि उसे पता चले कि उसे कोई बीमारी है, नहीं पता चल सकता। अक्सर आपने देखा होगा, खासतौर से जब हम डिजीज़ की बात करें, हाइपरटेंशन और डायबिटिक्स जो होते हैं ना, ये स्क्रीनिंग के ज़रिए ही डायग्नोज होते हैं। नॉर्मल कंडीशन में ये अक्सर मोस्ट ऑफ द केसेस में ये कोई सिम्टम लेके नहीं आते, उन्हें नहीं पता होता कि उन्हें कोई बीमारी है भी। तो डिसफंक्शन के तौर पे क्या कहेंगे कभी-कभी कि डॉक्टर साहब कभी-कभी सर दर्द करने लगता है, ज़्यादा से ज़्यादा यही कहेंगे। या फिर अगर डायबिटिक्स है वो क्या कहेगा कि उसको नॉक्चूरिया हो रही है, नाइट टाइम में उसकी जो फ्रिक्वेंसी है मिक्चुरेशन की वो थोड़ा सा बढ़ गई है, उसे नहीं पता कि उसे क्या बीमारी है। तो वो क्या हो, उसका जो इजीनेस था वो खत्म हो गया, विदाउट ईज अब वो नाइट में उसे दो से तीन बार उठना पड़ रहा है, तो इसको कहते हैं डिजीज। सेकंड चीज जो आती है इलनेस। इलनेस, अब ये जो इलनेस है यानी मैं बीमार हूँ, अगर मुझे पता चल गया कि मैं बीमार हूँ, अब ये इसको मैं कहूँगा I am ill, I am ill, मैं बीमार हूँ। ये होती है सब्जेक्टिव स्टेट ऑफ, ये जो हमारा है ये सब्जेक्टिव स्टेट है, यानी अब मुझे पता है subjective state of the person who feels aware of not being well, है ना। अब उसे पता है कि वो सही नहीं है, उसे कोई बीमारी है, तो इसको कहा गया इलनेस। ये सब्जेक्टिव स्टेट हो जाती है, पर्सन को खुद पता है। लास्ट में जो आती है सिकनेस, सिकनेस का मतलब कहते हैं स्टेट ऑफ सोशल डिसफंक्शन।
अब किसी को ऐसी बीमारी है जो कंटेजियस है तो लोग क्या करेंगे, उससे दूरी बनाना शुरू कर देंगे, बिल्कुल करेंगे। या हो सकता है परिवार वाले भी उसको आइसोलेट कर दें, हाँ तुम्हारा सब जो बर्तन है खाने पीने का सब अलग कर दिया गया। तो अब वो जो है वो क्या है, वो सिकनेस है। अब वो सिकनेस है, स्टेट ऑफ सोशल डिसफंक्शन में वो आ गया, दूसरे लोग भी अब उससे कतरा रहे हैं, बच रहे हैं, that is sickness. लेकिन इन जनरल टर्म में हम कहें तो सब एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं, ले मैन वालों के लिए सब सही है, और इसमें कुछ जानना भी नहीं, बस ये थोड़ा सा ये था तो मैंने कहा चलिए देख लीजिए। अब जो बात एक चीज़ है, एज ए क्लिनिशियन हम किन लोगों को देखते हैं, क्लिनिशियन की बात कर रहा हूँ, क्लिनिशियन या फिजिशियन। एज ए क्लिनिशियन ना, जो क्लिनिशियन होते हैं वो किनको देखते हैं, पीपल हु आर इल, जो बीमार हैं, ज़्यादातर जो पर्सन्स होते हैं पीपल हु आर इल, जो कोई ना कोई कंप्लेन, कोई ना कोई साइन और सिम्टम लेके आते हैं। जिसको साइन एंड सिम्टम है डिजीज़ का वही तो जाएगा डॉक्टर के पास। जो अपेरेंटली अगर जो सही है, जिसको कोई सिम्टम नहीं है, तो वो क्या करेगा डॉक्टर? वैसे भी लोग डॉक्टर से कतराते, जाना नहीं चाहते, बिल बड़ी लंबी चौड़ी आती है। तो क्लिनिशियन जो होते हैं आमतौर से उनको देखते हैं जो इल रहते हैं, जिनको सब्जेक्टिव स्टेट है उस पर्सन को, वो सब्जेक्ट उसे पता है कि मुझे कोई बीमारी है या मुझे ये ये सिम्टम्स आ रहे हैं। तो क्लिनिशियन इल पर्सन को, और जो डिजीज्ड पर्सन होते हैं इनको जो है ना एपिडेमियोलॉजिस्ट देखते हैं। एपिडेमियोलॉजिस्ट यानी वो स्क्रीन करेंगे। तो डिजीज में जो होता है एपिडेमियोलॉजी और इलनेस में क्लिनिशियन या फिजिशियन। अब आइए कंसेप्ट ऑफ काजेशन, यानी डिजीज कैसे कैसे काज होती है। बहुत अच्छा ये टॉपिक है और इसमें बस एक से दो लाइन में ज़्यादातर चीज़ें ख़त्म होंगी। कंसेप्ट ऑफ काजेशन में पहले जो माना गया, जो पहले का पीरियड था, ये माना जाता था कि हम लोग जैसे यूनानी वाले हैं, बुकरात का नज़रिया अखलात था कि बैड ह्यूमर्स की वजह से जितनी भी बीमारियां हो रही हैं सब अखलात में कोई ना कोई कमी की वजह से या अखलात फासिद हो रहे हैं या सुए मिजाज हो रहा है अखलात का। तो इन तमाम कंडीशन में ये माना गया कि जो ह्यूमर्स हैं उनमें कोई ना कोई ख़राबी होगी, due to bad humours disease हो रही थी। बाद में कंसेप्ट आया नहीं साहब हवा में ख़राबी की वजह से डिजीज़ हो रही है। कुछ लोगों ने कंसेप्ट लाया नहीं पानी में ख़राबी की वजह से। दैट मीन्स कि ये अलग अलग कंसेप्ट थे, कोई एक्चुअल काज नहीं मिल रहा था डिजीज़ का। तो सबसे पहला जो काज आया था वो जो मॉडर्न मेडिसिन की बात अगर आप करेंगे तो वहाँ पे आया था germ theory of disease. Germ theory of disease किसने दी थी ये?
Louis Pasteur.
Louis Pasteur.
Louis Pasteur.
Louis Pasteur के नाम से बहुत सारी चीज़ें, इन्होंने दो तीन वैक्सीन भी बनाई, टर्म वैक्सीन भी दिया, और जर्म थियरी ऑफ डिजीज और पास्चराइजेशन की टेक्निक, ये सब चीज़ें जो हैं लुइस पास्चर ने। रेबीज़ की, कॉलरा की जो वैक्सीन बनाई थी वो लुइस पास्चर ने बनाई थी। टर्म वैक्सीन भी लुइस पास्चर ने दिया, पास्चराइजेशन की टेक्निक भी इन्होंने दी, और जर्म थियरी ऑफ डिजीज भी लुइस पास्चर ने दी थी। इन्होंने क्या कहा, लुइस पास्चर ने ये कहा कि जो जर्म थ्योरी ऑफ डिजीज थी इसके अंडर में कि जो भी डिजीज होती हैं वो किसी न किसी माइक्रोब से होती हैं। जितनी भी बीमारियां दुनिया में हो रही हैं वो किससे हो रही हैं? वो माइक्रोब से हो रही हैं, वो माइक्रोब से हो रही हैं जो भी डिजीजेस हो रही हैं। इन्होंने ये कहा। अब लुइस पास्चर ने ये कहा कि सिर्फ माइक्रोब्स ही, माइक्रोब्स यानी माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही है हर डिजीज का जो है कॉजेटिव एजेंट जो है, सिंगल काज जो माइक्रोब्स है। इन्होंने बताया कि जो माइक्रोब्स होते हैं वो डायरेक्ट वन टू वन का रिलेशनशिप होता है बिटवीन माइक्रोब्स एंड डिजीज के। अब इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये सीधे सीधे ये इन्होंने कहा कि जो डिजीज एजेंट है, जो डिजीज एजेंट है वो सीधे ससेप्टिबल होस्ट यानी मैन के अंदर एंटर किया उसने और डिजीज काज कर दी, बीच में और कुछ नहीं, कोई तीसरा रास्ता नहीं, डायरेक्ट डायरेक्ट कंटेक्ट है जिसको वन टू वन रिलेशनशिप कहा गया। ये था जर्म थ्योरी ऑफ डिजीज में। अब नेक्स्ट जो आया वो एपिडेमियोलॉजिकल ट्रायड। पहले तो इसको यहाँ तक ये बहुत पॉपुलर हुई थी, ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई जर्म थ्योरी ऑफ डिजीज, लेकिन फिर बाद में ये माना गया कि नहीं, बहुत सारी ऐसी डिजीजेज हैं जहाँ पे सिर्फ माइक्रोब ही इंपॉर्टेंट नहीं है। ये जैसे ये कहा गया कि ट्यूबरक्लोसिस में हर किसी को माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई का एक्सपोजर तो होता है, लेकिन हर किसी को डिजीज मैनिफेस्ट नहीं करती है। अब उसके मल्टीपल फैक्टर्स हैं, तो उस उन मल्टीपल फैक्टर्स को अभी के दौर में जर्म थ्योरी ऑफ डिजीज के बाद ये माना गया कि जो हमारी सराउंडिंग है, जो हमारा सराउंडिंग है वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है in causation of disease apart from microbes. Microbes तो रहेंगे ही रहेंगे, उसके अलावा जो इन्वायरमेंटल कंडीशन है हमारी, जो सराउंडिंग्स हैं, उनका भी एक बहुत बड़ा रोल रहेगा डिजीज काज करने के लिए। तो वो चीज़ जो बन के आई वो एपिडेमियोलॉजिकल ट्रायड। इसमें है ना, एक तो ये मान लीजिए क्या होस्ट, होस्ट क्या होगा, मैन होगा, डिजीज एजेंट माइक्रोब्स और दूसरे इन्वायरमेंट। ये तीन चीज़ें हैं, ये एपिडेमियोलॉजिकल ट्रायड बन के आ गई। जैसे मैंने अभी ट्यूबरक्लोसिस की बात की कि हर किसी को ट्यूबरक्लोसिस नहीं हो सकती, हर किसी को ट्यूबरक्लोसिस नहीं। इसी तरीके से जितने लोगों को सोर थ्रोट का इन्फेक्शन हुआ, स्ट्रेप्टोकोकल सोर थ्रोट का, जरूरी नहीं कि सबको रूमेटिक फीवर डेवलप हो।
तो वन टू वन वाला कंसेप्ट वहीं पे खत्म कर दिया गया। अगर यहाँ पे ये था कि अगर सोर थ्रोट हुआ है तो फिर रूमेटिक फीवर होना चाहिए, लेकिन बहुत सारे लोगों में नहीं हो रहा है। तो जर्म थियोरी ऑफ डिजीज फिर बाद में क्या हुई, डिस्कार्ड कर दी गई। एपिडेमियोलॉजिकल ट्रायड आया, होस्ट, एजेंट और इन्वायरमेंट का, ये बहुत पॉपुलर हुआ। इस यहाँ ये चीज़ें एक्सेप्टेबल थी, मान ली गई। नेक्स्ट इससे थोड़ा सा और इसको एलाबोरेट किया गया इसी इन्वायरमेंट, वो जो ट्रायड था, इसमें फिर आया मल्टीफैक्टोरियल काजेशन। मल्टीफैक्टोरियल काजेशन अब ये किसने दिया था? पैटनकाफर ऑफ म्यूनिख। अक्सर सिर्फ पैटनकाफर ही लिख के आता है। हम्म, तो ये जो है इसमें इन्होंने बताया कि एक डिजीज काज करने के लिए तीन चार चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। एक तो मल्टीपल फैक्टर्स, एक सिंगल फैक्टर से डिजीज काज नहीं होती, बल्कि उसमें मल्टीपल फैक्टर्स की ज़रूरत पड़ती है। साथ में एक स्पेसिफिक टाइम होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि कभी भी हो जाएगी। तो उस जो टाइम बाउंड की बात इन्होंने की थी, वो जो आया वो इंक्यूबेशन पीरियड बाद में उसको माना गया यहाँ स्पेसिफिक टाइम में यहीं से डिजीज काज होगी। इसके अलावा अगर ये टाइम बीत गया, जो इंक्यूबेशन पीरियड डिजीज का खत्म हो गया, तो फिर डिजीज हो सकता है ना हो। और मल्टीपल फैक्टर्स चाहिए। अब ट्यूबरक्लोसिस के बारे में हम जानते हैं रिस्क फैक्टर क्या क्या है उसके, low socio economic status, poor sanitation, over crowding, malnutrition, ये सब क्या है, ये रिस्क फैक्टर है उसके। अब इन तमाम फैक्टर्स की मौजूदगी में अगर उसको एक्सपोजर हो रहा है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई का, तो डिजीज मैनिफेस्ट कर सकती है। अब मान लीजिए कोई हेल्दी पर्सन था, उसको हुआ, जैसे अगर हम हॉस्पिटल सेटअप की बात करें तो हम सब लोगों को कहीं ना कहीं एक्सपोजर ज़रूर होता है ट्यूबरक्लोसिस से। अगर पेशेंट्स आप देख रहे हैं तो ज़रूर एक दो तो आ ही जाते हैं कभी ना कभी। तो एक्सपोजर हुआ ज़रूरी नहीं को हमको हो गया, किसी को नहीं। तो अगर यहाँ पे हमारा भी सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस लो होता, पुअर सैनिटेशन वाले इलाके में हम रह रहे होते, हम माल नरिश होते, हमारा जो इम्यून स्टेटस है वो कमज़ोर होता, तो हमें भी डिजीज़ हो सकती थी। तो ये माना गया कि जो मल्टीपल फैक्टर्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल इनका होता है। अब यहाँ पे तीन चार चीज़ें थी इन्होंने, एक तो टाइम बाउंड इन्होंने कर दिया उसी ट्रायड में, एक चीज़ क्या लेके आए, टाइम। दूसरी चीज़ कॉजेटिव फैक्टर्स, ये तो रहेंगे, कॉजेटिव फैक्टर्स रहेंगे। दूसरे जो इसका जो मल्टीपल जो एसोसिएटेड फैक्टर, जो इन्वायरमेंटल कंडीशंस हैं, उसका कल्चर है, उसका physiological factor, psychological factor, that means क्या, सैनिटेशन, हाउसिंग, क्राउडिंग है नहीं है, उसका जो इम्यून स्टेटस है वो, और एज ए कैरेक्टरिस्टिक्स पूरे पॉपुलेशन की वो ससेप्टिबल है या नहीं है। ये तमाम कंडीशंस मिल के फिर ये कहा गया कि ऐसे ही नहीं कि बस वन टू वन वाला कनेक्शन लगा दीजिए डिजीज हो जाएगी। बहुत सारे फैक्टर्स को इन्होंने कहा, वो मल्टी फैक्टोरियल काजेशन, कुछ नहीं, बस ये नाम याद रखिएगा, मल्टी फैक्टोरियल काजेशन होता किससे, पैटर्न का, सॉरी किसने दिया था ये, वो पैटनकाफर ऑफ म्यूनिख ने। इसके बाद ये लास्ट है वेब ऑफ काजेशन, ये बहुत, ये सबसे एक्सेप्टेबल मैं मानता हूँ यही है, मैकमोहन एंड पग।
इनका जो व्यू था, इनका जो नजरिया था इन दोनों का, वो ये था कि कोई डिजीज काज होने के लिए ना एक सिंगल फैक्टर नहीं बल्कि अलग अलग एडवर्स टाइप के, डाइवर्स टाइप के, जिसको आप कह लीजिए अलग अलग डाइवर्स टाइप के फैक्टर्स मिलके एक सिंगल डिजीज काज करते हैं। अब इसमें एक, एक ये एग्जाम्पल है। सबसे पहला फैक्टर तो ये ले लीजिए, क्या, चेंज इन लाइफ स्टाइल। इसमें क्या लाइफ स्टाइल अगर चेंज हो रही है, एक तो फिजिकल एक्सरसाइज खत्म हो गई ना, यूथ में स्मोकिंग का ट्रेंड चलने लगा है, और जो फूड की अबेंडेंस यानी जंक फूड स्पेशली जो है, जंक फूड बहुत ज़्यादा लोग कंज्यूम कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं। ये तीन जो है लाइफ स्टाइल चेंजेस में इस वक्त सबसे ज़्यादा। अब इन खासतौर से इन दोनों के बारे में अगर हम बात करें तो इन दोनों से क्या हो रहा है, ओबेसिटी डेवलप हो रही है। लैक ऑफ फिजिकल एक्सरसाइज और जंक फूड का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल, खाने पीने की बहुत ज़्यादा सहूलियात हैं, तो ऐसे में क्या हुआ, ओबेसिटी डेवलप हो रही है। अब ये जो ओबेसिटी डेवलप हो रही है ये इंडिपेंडेंटली एक काज है किसका, हाइपरटेंशन का। ओबेसिटी क्या है, हाइपरटेंशन काज कर रही है, ठीक। यहाँ से तो ये चीज़ हो गई, हाइपरटेंशन काज करी ओबेसिटी। दूसरी चीज़, ओबेसिटी अगर हो रही है तो हाइपरलिपिडीमिया डेवलप हो रहा है। हाइपरलिपिडीमिया अगर डेवलप होगा तो कोरोनरी एथेरोस्क्लेरोसिस के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब एक बार कोरोनरी एथेरोस्क्लेरोसिस अगर हो रही है तो जाहिर सी बात है कोरोनरी आर्टरी का क्या होगा, अक्लूजन होगा, जो एथेरोमा होगा वो कहीं ना कहीं जाके इलाज करेगा, तो उसने क्या किया, अक्लूड कर दिया। और जब अक्लूजन होगा तो पहले क्या होगा, पहले इस्चीमिया डेवलप होता है। जहां भी अगर ब्लड सप्लाई अगर थोड़ी देर के लिए आप रोक देंगे तो वहां पहले इस्चीमिक कंडीशन डेवलप होती है, इस्चीमिया जिसको हम कहते हैं। और बहुत देर तक अगर वो कंटिन्यूअसली वो सप्लाई रुकी गई तो फिर वो पूरा इलाका क्या हो जाता है, डेड हो जाता है, जिसको हम इन्फार्क्शन कहते हैं, ठीक। तो फिर बाद में अल्टीमेटली क्या हो जाएगा, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन हो जाएगा। ये तो यहाँ आता है। स्मोकिंग, अब स्मोकिंग एक अलग से रिस्क फैक्टर हो जाता है एमआई का। क्यों? एक तो लाइफ स्टाइल चेंज से स्मोकिंग हो रही है। स्मोकिंग जो होती है वो कैटाकोलामाइंस इनको रिलीज करता है, और इन कैटाकोलामाइंस में एक टेंडेंसी होती है थ्राम्बो थ्राम्बोस फॉर्मेशन की, यानी थ्राम्बस फॉर्म करते हैं ये। अब जब थ्राम्बस फॉर्म हुआ तो वो भी कोरोनरी अक्लूजन करेगा, वो सेम पैटर्न ये फॉलो करेगा। अब पर्सन धीरे धीरे एज उसकी बढ़ रही है, एजिंग मतलब 40-50 साल, तो जो होता है ना तसल्लुब शराइन, एथेरोस्क्लेरोसिस का एक बहुत बड़ा फैक्टर एजिंग भी होता है, यानी एज के साथ साथ जो आर्टरीज होती हैं वो स्टिफ हो जाती हैं, सख्त हो जाती हैं। तो उसके बाद फिर हाइपरटेंशन ऑटोमेटिक डेवलप होना शुरू हो जाता है ओल्ड एज में, और यहाँ ओबेसिटी से भी हाइपरटेंशन डेवलप हो रहा था। एक तीसरी कंडीशन आई प्रेजेंट दौर में, आप देखेंगे कि जो यूथ है उसमें स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है। स्ट्रेस वाली कंडीशन, अब अनएम्प्लॉयमेंट है या पढ़ाई का टेंशन है या और दूसरे बहुत सारे टेंशन है, तो स्ट्रेस बहुत ज़्यादा ले रहा है। स्ट्रेस से क्या इमोशनल डिस्टर्बेंस हो रहा है, हो सकता है उसको पाल्पिटेशन और हाइपरटेंशन की कंडीशन डेवलप हो जाए। तो ये तीन चार हाइपरटेंशन क्या करेगा, हाइपरटेंशन क्या, आर्टरी की जो वाल है उसमें चेंजेस आ रहे हैं, हाइपरटेंशन डेवलप हो रहा है। हाइपरटेंशन की वजह से भी आर्टरी जब स्टिफ हो रही है तो कहीं ना कहीं कोरोनरी ऑक्लूजन और वे दूसरी कंडीशन डेवलप हो रही है। और स्ट्रेस में क्या कर रहा है मेल खासतौर से वो स्मोकिंग की तरफ भागने लगते हैं अपना टेंशन दूर करने के लिए, फिर वही साइकिल शुरू हो जाती है। तो एक डिजीज काज करने के लिए बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो मिल के काम करते हैं। इसको कहा गया वेब ऑफ काजेशन, जो मैकमोहन और पग ने दिया था। इस नाम को याद रखिए। अब नेक्स्ट आइए नेचुरल हिस्ट्री ऑफ डिजीज। इसके बारे में दो तीन लाइन है बस। दो तरीके की होती है एक ना, पीरियड ऑफ प्री पैथोजेनेसिस कहते हैं, एक पैथोजेनेसिस फेज कहते हैं। दो फेज होता है किसी भी डिजीज के काज करने के लिए, दो फेज की जरूरत पड़ती है। एक तो हो गया पीरियड ऑफ प्री पैथोजेनेसिस। अब ये पीरियड ऑफ प्री पैथोजेनेसिस क्या है? That means कि जो ऑनसेट ऑफ डिजीज है अभी वो नहीं हुई है। पीरियड ऑफ प्री पैथोजेनेसिस का मतलब है कि period before onset of disease in man. ये स्क्रीन सबकी गड़बड़ आ रही है,
नहीं।
नहीं सर।
ठीक है। Period before onset of disease in man, यानी मैन क्या है, रिस्क पे है, मैन एट रिस्क, यानी period before onset of disease in man, ये पीरियड ऑफ प्री पैथोजेनेसिस है। अब जाहिर सी बात है अभी जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उसने एंट्री नहीं ली है, उसने होस्ट के अंदर एंट्री नहीं ली है, लेकिन सराउंडिंग में मौजूद है इन जनरल अगर हम कहें तो। यहाँ पे अगर हम प्रिवेंशन की बात करें, अभी रिस्क पे है सिर्फ, तो प्रिवेंशन कौन सा होगा?
प्राइमरी।
हाँ, प्राइमरी लेवल का
प्राइमरी होगा।
Primary.
Prevention होगा, ठीक, बहुत अच्छी बात। सेकंड, बस इसमें इतना ही है कि अभी माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है उसने एंट्री नहीं ली है, इसको हम कहते हैं period of pre pathogenesis. Second जो है पीरियड ऑफ पैथोजेनेसिस, जैसे ही माइक्रो ऑर्गेनिज्म ने एंट्री ले ली वैसे ही ये पीरियड शुरू हो जाता है, पैथोजेनेसिस का फेज वो शुरू हो जाता है, यानी begins with entry of organism in susceptible host. उसने एंट्री ले लिया, अब ये एंटर हो गया, एंट्री ले ली। तो जब ये एंट्री लेगा, माइ-, कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म है तो वो जाके चुपचाप नहीं बैठेगा, वो क्या करेगा, वो मल्टीप्लाई करेगा। होस्ट में जाने के बाद सबसे पहले क्या करेगा, वो मल्टीप्लाई करेगा। और जब उसका मल्टीप्लिकेशन होगा तभी जाके जो डिजीज के साइन और सिम्टम्स हैं वो डेवलप होना शुरू होंगे। तो यानी तीन चीज़ें हो गई, एंट्री ले ली, अब इसके बाद इसका multiplication, multiplication, disease initiation, disease initiate हो रही है, शुरू हो रही है, और फिर क्या करेगी, प्रोग्रेस, एडवांस स्टेज की तरफ वो बढ़ती जाएगी, प्रोग्रेशन होगा। तो एंट्री के बाद मल्टीप्लिकेशन, डिजीज इनिशिएशन और प्रोग्रेशन हो रहा है। फाइनल आउटकम क्या हो सकता है? अगर मान लीजिए इम्यून सिस्टम सही था, अगर इम्यून सिस्टम सही था, हाँ, उसको प्रॉम्प्ट ट्रीटमेंट, सही से ट्रीटमेंट मिल गया तो रिकवरी हो जाएगी। फाइनल आउटकम में क्या हो सकता है?
तो रिकवरी हो जाएगी। दूसरे क्या हो सकती है, अगर रिकवरी नहीं हुई तो डिसेबिलिटी हो सकती है, और लास्ट में अगर डिसेबिलिटी से भी काम नहीं चला तो डेथ तो होनी ही होनी है डिजीज के बाद। ठीक, ये तीन कंडीशन है जो फाइनल आउटकम पैथोजेनेसिस के फेज के बाद जो फाइनल आउटकम आ सकता है वो या तो रिकवरी हो जाए या डिसेबिलिटी हो जाए या डेथ हो जाए। हाँ, अब इसमें प्रिवेंशन कौन सा करेंगे, एक चीज़ थोड़ा सा नोट करिएगा अभी, जो पीरियड ऑफ पैथोजेनेसिस है ना, इसको अर्ली और लेट दो तरीके से, यानी early phase of pathogenesis and late pathogenesis phase, दो कंडीशन में इसको डिवाइड किया गया है। तो अब उस लेवल पे आप बताइए कि प्रिवेंशन कौन सा करेंगे, अर्ली है तब और लेट है तब।
Early करेंगे।
Sir, secondary and tertiary.
हाँ, अर्ली फेज ऑफ पैथोजेनेसिस अगर है, अर्ली पैथोजेनेसिस फेज है तो उसमें सेकेंडरी लेवल का प्रिवेंशन होता है, और लेट अगर है, लेट पैथोजेनेसिस यानी डिजीज एडवांस कर गई है, तो वहाँ पे जाहिर सी बात है टर्शियरी लेवल का प्रिवेंशन ही बचता है। ठीक, इसके बाद क्या, हाँ अब ये ये चीज़ें तो हमने पढ़ रखी है ना, आइसबर्ग ऑफ डिजीज, ये जो टिप है यानी ये वाला पार्ट जो है, ये टिप पूरी, ये क्या बताती है, ये डायग्नोज्ड केसेस, ये डायग्नोज्ड केसेस को बताती है। तो अब इससे कौन कंसर्न रहेगा, क्लिनिशियन, क्लिनिशियन। और ये जो प्री सिम्टोमेटिक केसेस हैं, हाँ, जो ये सबमर्ज पोर्शन है, ये तो टिप थी, जो सबमर्ज पोर्शन है ये क्या है, ये इनअपेरेंट केसेस है, अनडायग्नोज्ड केसेस है, जो पानी के अंदर जो पोर्शन है आइसबर्ग का वो अनडायग्नोज्ड केसेस है। अब अनडायग्नोज्ड केसेस किसकी तरफ जाएँगे, एपिडेमियोलॉजिस्ट।
स्क्रीनिंग,
और इसको डायग्नोज करने के लिए क्या करना है,
स्क्रीनिंग,
Screening.
Screening करनी है। ठीक, बस यही दो लाइन है इसमें टोटल। यानी अगर एक जनरल टर्म ये भी बन सकता है कि जो एपिडेमियोलॉजिस्ट है वो किससे कंसर्न है, स्क्रीनिंग से, और जो क्लिनिशियन है वो किससे कंसर्न है, वो डायग्नोसिस से। और टिप ऑफ द आइसबर्ग है वो किससे बिलोंग करती है, क्लिनिशियन को, यानी डायग्नोज्ड केसेस को। और जो सबमर्ज पोर्शन है, बहुत बड़ा पोर्शन जो अंदर की तरफ है, वो एपिडेमियोलॉजिस्ट से कंसर्न करता है, वहां पे स्क्रीनिंग करनी है। तो बस आइसबर्ग में इतना ही। अब आइसबर्ग कुछ डिजीजेज हैं जो नहीं शो करती हैं आइसबर्ग फिनोमिना, लाइक मीजल्स है, रेबीज है, और कौन कौन सी थी,
टेट
Rabies, tetanus, measles, rubella, mumps.
tetanus है, टेटेनस है, मीजल्स है, रुबेला है, और शायद मम्स भी है।
पर्ट्यूसिस भी।
हाँ सॉरी, हाँ पर्ट्यूसिस।
अब कंसेप्ट ऑफ डिजीज कंट्रोल, ये लास्ट टॉपिक है। देखिए डिजीज कंट्रोल कैसे कैसे होती है, इसमें तीन टर्म हमेशा यूज होते हैं, एक तो कंट्रोल, दूसरा एलिमिनेशन और तीसरा इरेडिकेशन। ये तीन टर्म यूज होते हैं, तीनों में बेसिक डिफरेंस है। पहला जो है डिजीज कंट्रोल, डिजीज कंट्रोल के माने ये है कि जो डिजीज का ट्रांसमिशन है, जो डिजीज का ट्रांसमिशन है उसको इस लेवल पे कम कर दिया जाए कि वो एक पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम ना बन सके। यानी डिजीज हो रही है, दो चार केसेज आ रहे हैं, लेकिन उसका सडन जो कहते हैं ना बहुत ज़्यादा एक्सप्लोजन नहीं हो पा रहा है, उसको हमने इसलिए अब वो बेहतर हमारी डायग्नोस्टिक टेक्निक है, अच्छा ट्रीटमेंट फैसिलिटी है, उसके नतीजे में या जो सैनिटेशन और दूसरा जो मेजर्स हैं वो हमने लिया है, तो डिजीज़ क्या है, कंट्रोल्ड है, उसके केसेस बहुत ज़्यादा नहीं आ रहे, इक्का दुक्का केस आ रहे हैं जो आसानी से ट्रीट भी हो जा रहे हैं, मैनेज हो रहे हैं। तो इसको कहा जाता है डिजीज कंट्रोल, यानी reducing the transmission of a disease agent to such a low level that it ceases to be a public health problem. अब वो पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम नहीं बन पा रही। इसका मकसद क्या होगा, डिजीज कंट्रोल का मेन मकसद क्या है, इसको कंट्रोल करने, हर डिजीज को हम एलिमिनेट नहीं कर सकते, तो ये कोशिश की जाती है कि एटलीस्ट इसको कंट्रोल कर लिया जाए। तो एक तो जो सबसे बड़े इसका मकसद है ना, एक तो कि उसके डिजीज के इंसिडेंस को कम करना है, जो उसके नंबर ऑफ केसेस आ रहे थे उसको हमें कम करना है। दूसरे जो डिजीज़ का ड्यूरेशन है, जब हम उसको कंट्रोल कर लेंगे, ट्रीटमेंट सही से करेंगे, तो डिजीज़ का ड्यूरेशन वो भी कम हो जाएगा। और जो उसका इफेक्ट है, उस डिजीज़ का जो इफेक्ट है यानी आउटकम जो आना था उसको भी हम रोकेंगे। फाइनल आउटकम डिसेबिलिटी और डेथ तक तो नहीं जाने देंगे, रिकवरी की तरफ कोशिश की जाएगी। और लास्ट में जो फाइनेंशियल बर्डन है उसको भी हम रोकते हैं, कम करते हैं। कैसे कम होगा, अब ये वाला एग्जाम्पल पहले वाले लोगों ने देखा होगा। अब मान लीजिए किसी कम्युनिटी की बात कर रहे हैं, वहाँ पे ये एक पेड़ है, एक तरफ हरा है, एक तरफ क्या है इसका, अब ये सूख चुका है, इसकी जो ब्रांचेस हैं अब वो गिरने लगी है बार बार। अब सूखा हुआ पेड़ है, चाहे पत्ते हों चाहे उसकी डालियाँ हों, वो हवा चले ना चले, हल्की सी भी हवा चले बहुत ज़्यादा गिरने लगेंगी इन कंपेरिजन टू ये जो इस तरफ का जो ग्रीन पार्ट है। हाँ, तो अब ये कंटिन्यूअस गिर रहे हैं, हम क्या, जो सोसाइटी है वो परेशान है, उसे क्या करना है, उसे रोकना है इसके गिरने को। अब इसमें दो तीन कंसेप्ट लग सकता है। एक तो क्या किया उन्होंने, किसी पर्सन को बुला के पूरा ये वाला हिस्सा ही कट करवा दिया उन्होंने, जितना पार्ट सूख चुका था उसको कट करके निकलवा दिया गया। तो अब जाहिर सी बात है जब वो सूखा हुआ पार्ट पूरा खत्म हो गया तो डिजीज का जो इंसिडेंस है, अब वो मान लीजिए इसको डिजीज ले लीजिए, तो डिजीज का इंसिडेंस वो कम हो जाएगा नहीं, अब वो हरदम नहीं गिरेगा। अब जो वो उसकी डालियाँ थी, ब्रांचेस थी, वो हरदम नहीं गिरेगी। अब यहाँ से अगर ये जो ग्रीन वाला पार्ट है यहाँ से कोई डाली एक आध सूखती है तो कभी कभार एक आध गिरेगी, यानी हमने क्या किया, उसका इंसिडेंस जो गिरने का इंसिडेंस था यहाँ ब्रांचिंग का, वो हमने कम कर दिया। सेम कंडीशन अप्लाई करिए डिजीज पे, वही डिजीज का मकसद भी यही होता है कंट्रोल करने का। हमने वो वाला पार्ट खत्म कर दिया, एक दो केसेस आ भी रहे हैं तो ठीक है, वो कंट्रोल्ड है। अब ड्यूरेशन, अब मान लीजिए यहाँ पे अगर इसको कटवाया नहीं जाता, इस हिस्से को साफ नहीं करवाया जाता जो सूखा हुआ पार्ट है, तो ये कई दिनों तक गिरता रहता, कई दिनों तक अपने आप इसकी डालियाँ वो गिरती रहती। अब एक ही आदमी को बुला के, एक दो आदमी को उसको क्या किया गया, पूरा साफ करवा दिया गया, तो उसका ड्यूरेशन क्या हुआ डिजीज का, रुक गया, खत्म हो गया। नेक्स्ट चीज आती है कि उसका इफेक्ट। अब मान लीजिए कोई मोटी सी डाल अगर नीचे कोई बच्चा है, कोई आदमी उसके ऊपर गिर जाती तो उसका कोई इफेक्ट और आता ना, सर फट जाता, डेथ हो सकती, कुछ भी हो सकता था। तो आपने जब इसको हटा दिया, साफ करवा दिया, तो उसका जो एडवर्स इफेक्ट आना था वो भी खत्म हो गया। और लास्ट में फाइनेंशियल बर्डन, मान लीजिए इसकी वजह से क्या हो रही थी, परेशानी हो रही थी साफ सफाई की, एक पर्सन लगा हुआ तो वो महीनों साफ सफाई करता, एक ही दिन में आपने उसको खत्म करवा दिया, तो जो फाइनेंशियली अब रोज की जो जरूरत थी वो खत्म हो गई। तो इन जनरल यही जो मकसद होता है वो डिजीज कंट्रोल का भी होता है कि डिजीज को इस लेवल पे कंट्रोल कर लिया जाए कि वो पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम ना बनने पाए, उससे कोई सोसाइटी में या पब्लिक में या पॉपुलेशन में कोई परेशानी ना डेवलप हो सके। इसके बाद नेक्स्ट आता है डिजीज एलिमिनेशन। क्या आता है? Disease elimination. Disease elimination का मतलब क्या है कि जो डिजीज का ट्रांसमिशन है किसी एक डिफाइंड एरिया में, अब मान लीजिए किसी एक स्टेट को ले लीजिए या पूरे आप नेशन को, इंडिया को ले लीजिए, यहाँ से हमने किसी डिजीज के ट्रांसमिशन को या उसके इंसिडेंस को एकदम रोक दिया कि अब उस डिजीज का एक भी केस नहीं हो पा रहा है, तो इसको हम कहते हैं डिजीज एलिमिनेशन, यानी complete interruption of transmission of a disease in a defined geographical area. लेकिन क्यों लग रहा है? लेकिन ये है कि the causative organism may be persisting in the environment, यानी सराउंडिंग में हो सकता है कि उसका वो कॉजेटिव एजेंट अभी भी मौजूद हो, लेकिन वो डिजीज अब नहीं हो पा रही है। अब वो मान लीजिए हमने जो प्रोफाइलेक्टिक मेजर्स थे, इम्यूनाइजेशन था, उसके जरिए हमने क्या किया, बहुत सारी डिजीजेस को एकदम एलिमिनेट कर दिया है, लेकिन उसके जो कॉजेटिव एजेंट में भी अभी भी पाए जा रहे हो, दो चार डिजीजेस हैं इंडिया से जो एलिमिनेट हो चुकी हैं, अगर आपको याद हो तो। सबसे पहले कौन सी डिजीज एलिमिनेट हुई थी? एलिमिनेशन की बात कर रहे हैं।
लेप्रोसी।
Dracunculosis.
Conclusive.
हाँ, सबसे पहले अगर बात करें, देखिए इस तरीके से मैं बना दे रहा हूँ, एक तो स्क्रीन आज सही से काम नहीं करे। 2000 में एलिमिनेट हुई थी एक डिजीज, 2005 में हुई थी, 2006 में, अभी रिसेंटली जो है 2015 में भी हुई। तो 2000 में जो पहली हुई थी वही गिनिया वार्म या ड्रैकनक्यूलियासिस जिसको हम कहते हैं, गिनिया वार्म या ड्रैकनक्यूलियासिस। 2005 में लेप्रोसी और 2006 में याज, याज, और 2015 में
Yaws. Neonatal tetanus.
हाँ मैटरनल एंड नियोनेटल टेटनस, दोनों का नाम एक साथ याद रखिएगा।
मैटरनल और नियोनेटल टेटनस, ये इतनी डिजीजेज अभी तक इंडिया से एलिमिनेट हो चुकी हैं। इसका एग्जांपल जैसे ये था कि आपने किसी पेड़ को कट कर दिया, आपने किसी पेड़ को कट कर दिया पूरी तरीके से, आपने उसके ट्रांसमिशन को एक तरीके से मान लीजिए ख़त्म कर दिया, ये पेड़ क्या थे, डिजीज थे, लेकिन अगर फेवरेबल कंडीशन आ गई, बारिश हो गई और उसको पानी मिल गया, तो ये यहाँ से अभी फिर से ये ब्रांचिंग हो सकती है, इनकी नए पौधे ये उग सकते हैं। तो अभी तो हमने फिलहाल रोक दिया है, ना कोई पत्ता है ना कोई डाल है, लेकिन जड़ अभी मौजूद थी। तो वही सेम चीज़ ये है कि एलिमिनेशन में क्या करते हैं, हमने रोक तो दिया है उसके ट्रांसमिशन को पूरी तरीके से, लेकिन जो उसका कॉजेटिव एजेंट अभी वो मौजूद है सराउंडिंग में, तो वो डिजीज़ फिर से हो, मे बी हो जाए कभी इन फ्यूचर। फिलहाल ये चार डिजीजेज हैं जो एलिमिनेट हो चुकी हैं। लास्ट में आता है डिजीज इराडिकेशन, जिसको हम कहते हैं ऑल और नन, यानी पूरी दुनिया से अगर किसी डिजीज का खात्मा हो जाए तो तब हम जाके कहेंगे कि डिजीज इराडिकेट हो गई है। इराडिकेशन लफ्ज तभी यूज होगा जब पूरे अर्थ से कोई डिजीज खत्म हो जाए, यानी all or none phenomena, are या पार वाली बात है। तो एक ही डिजीज अभी तक जो है वो इराडिकेट हुई है, याद होगा आप लोगों को, small pox. Small pox eradicate हुई है कब?
Ninety eighty.
1980.
1980।
1980।
ठीक, देखिए ये स्क्रीन मेरे ख्याल से मेरी गड़बड़ है या सब में चल रहा है इस तरीके से, आज पेन भी सही से काम नहीं कर रहा है।
ये सर हो रहा है, दिख रहा है सही।
है ना? हाँ, तो स्मॉल पॉक्स जो है वो 1980 में इराडिकेट हो गया था। एक ही डिजीज यही है जो अब तक इराडिकेट हुई है पूरे वर्ल्ड से। ठीक है, बस आज इतना, ये सही से काम भी नहीं कर रहा है। कोई क्वेश्चन है किसी का? और हाँ चल थोड़ा सा रुक जाइएगा आप लोग, बड़ी जल्दी लीव करने लगते हैं। कल पूरे PSM का टेस्ट है, तो जो क्रैश कोर्स वाले हैं अगर वो लोग देना चाहें तो उनको पे अलाउ भी कर दिया जाएगा, अदरवाइज जो बाकी जो हैं मेन ग्रुप वाले।